मूवी की शुरुआत में हम फेमस एक्टरस एना फ्रिडस की डेड बूरी को देखते हैं जिसे मुर्दा घर लाया जाता है क्योंकि अचानक सी उसकी किसी वज़ा से मौत हो गई थी उसके बाद हम दो लड़कों को देखते हैं जिन में से एक का नाम इवान था और दूसरे का नाम जावी था और वो दोनों अपने दोस्त पाउव से मिलने हॉस्पिटल आये थे ये असल में ये तीनों मिलकर एक पाटी में जाने वाले थे लेकिन पाउव की डूटी तो एक घंटे बाद खतम होने वाली थी क्योंकि पाउव इसी हॉस्पिटल में मुर्दा घर में काम करता था फिर वो तीनों दोस्त वहां से बहार आ जाते हैं और तीनों मिलकर खुब डिरिंक करते हैं तबी पाउ उन दोनों को एक एना फिट्स के बारे में बताता है जैसे सुनकर इवान पाउं से पूछता है कि क्या हम उसकी डेट बोरी देख सकते हैं जिस पर पाउं उन्हें मना कर देता है, क्योंकि वो काफी रिस्की था, लेकिन इवान बार-बार जिद कर रहा था, उसे देखने के लिए इवान के इतना फोर्स करने पर पाउं उन्हें दिखाने के लिए मान जाता है, और पाउं अपने जोब को खतरे में डाल कर उन्हें उ इचे करता है क्यूंकि उसे यपी नहीं हो रहा था कि ये इभान जान बूजकर उन दोनों को इसकी बोड़ी को टच करने के लिए कहता है तब जावी भी उसे टच करने लगता है के बाद इवान और भी जादा उतेजिध होने लगता है और कहता है कि मैं इसको साथ एक बार इंटीमेट होना चाहता हूं तब जावी उसे ऐसा करने से मना करता है लेकिन इवान जिद पर अड़ गया था और वो इसलिए ऐसा करना चाहता था क्योंकि वो एक बहुत खूबसूरत फेमस एक्टरस थी फिर चाहे वो जिन्दा हो या मुर्दा उसे कुछ फर्क नहीं परने वाला था तब ही पाउन दोनों को बताता है कि मैंने भी एक बार ऐसा किया था और मैं भी इसके साथ इंटिमेट होना चाहता हूँ पर जावी कहता है कि ये सब गलत है उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए लेकिन अब वह दोनों उसके दोस्त है इसलिए उसको उनकी बात माननी परती है चाहे वो उनकी तरह ना करना चाहता हो पर फिर भी उसे मानना पड़ेगा फिर वो तिनों ड्रक्स लेते हैं उसके बाद पाव और जावी एक अलग रूम में आ जाते है और उदर इवान उसके साथ इंटिमेट होने लगता है फिर इवान के बाद पाव जाता है और वो भी उसके साथ ऐसा ही करता है तब पाउने बताता है कि एना जिन्दा हो गई है, फिर एना को जिन्दा देखकर वो दोनों काफी घबरा जाते हैं, क्योंकि एना को पता था कि उन दोनों ने उनके साथ गलत किया है, और बाहर जाकर वो पुलिस वालों को जरूर सब कुछ बता देगी, कि मुर्दा घर में दोनों ने उसके साथ क्या किया, तब ये सोचकर इवान एना को मारने का प्लैन बनाता है, क्योंकि वो कोई भी डिस्क नहीं लेना चाहता था, लेकिन जो भी यहां पर एना की मदद करता है, और उसे कपड़े से ढख देता है, क्योंकि वो इवान की बात पर सहमत नहीं था कि वह उसे मार डाले तब जावी इवान से कहता है कि तुम्हें एना के साथ गलत किया है उसकी सदा तुम्हें मिलनी ही चाहिए इस बात पर उन दोनों के बीच लड़ाई हो जाती है और इस लड़ाई में इवान अपने दोस्त को बहुत मारता है तब ही पाव आकरों दोनों की लड़ाई को रोकता है इस वज़े से उसके सर में गहरी चोट लग जाती है इसलिए उसके सर से काफी खून भी निकल रहा है तब ही वो दोनों दोस्त उसे फर्स्ट एट देने का सोचते हैं लेकिन ये दोनों उसे बाहर तो ले जा नहीं सकते थे इसलिए वो दोनों उसे गिसीटते हुए दूसरे कमरे में ले जाने लगते हैं और साथ ही वो एना को भी उसी रूम में ले जाते हैं यहां पर एना भी खुद को बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर सकती थी क्योंकि वो काफी घंटों के बाद दोबारा जिन्दा होगी थी इसलिए वो अपने हाथ पहर को मुव नहीं कर पा रही थी उसके बाद पाव अपने कपड़े बदलता है लेकिन तब भी वहाँ पर एक डॉक्टर आ जाता है तब एना चिलाकर उसे मदद मागने की कोशिश करती है पर इससे पहले विवान अपने हाथ उसके मुव पर रखकर उसका मुव बंद कर देता उसके बाद पाव उस नर्स के साथ वहाँ से चला जाता है तब इवान देखता है कि उसका दोस्त जावी अब मर चुका है जैसे देखकर वो काफी परिशान हो गया था फिर थोड़ी देर बाद जब पाव वापस आता है तो उसे भी पता चलता है कि जो अब मर चुका है जैसे देखकर वो काफी रोने लगता है तब ही इवान उसे तसली देता है कि इसमें हमारी कोई गलती नहीं है ये सिर्फ एक खादसा था तब एना कहती है कि तो मैं इस सब के लिए सजा सरूर मिलेगी जैसे सुनकर इवान पाव को बाहर लेकर आता है और उसे कहता है अगर हम पकड़े गए तो हमारी लाइफ और करियर सब कुछ बरबाद हो जाएगा इसलिए हमें जावी को डेड बोडी को कहीं पर चुपाना होगा और साथ ही एना फ्रिट्स को भी जान से मारना होगा फिर एना खुद को स्टैचर से नीचे गिराती है और जावी के पोकेट से मुबाइल निकाल कर किसी को मदद के लिए कॉल करती है लेकिन तब ही इवान और पाव वहां पर आ जाते है और उससे मुबाइल चीन लेते है तब इवान देखता है कि उसने किसी को कॉल कर दिया है लेकिन उनकी बात नहीं हो पाई वो दोनों से किसी दूसी जगा पर ले जाने लगते हैं तब ही जावी के मुबाइल पर कॉल आने लगती है और ये उसी की कॉल थी जो नमबर एना ने डायल की थी फिर इवान जैसे ही कॉल उठाता है तब एना चिलाकर उसे मदद मागने की कोशिश करती है लेकिन पाव उसके मुँपर हाथ रखकर उसका मुँब बंद कर देता है इवान उसे रोंग नमबर कहकर कॉल कार देता है और एना को रूम के अंदर से ले जाकर उसे थपड मारता है जिस पर एना उसे कहती है तुम्हें इस बात के लिए सदा जरूर मिलेगी तब ही इवान चिलाकर कहता है कि मत भूलो कि तुम थोड़ी दिर में मनने वाली हो इवान कंटेनर लेने के लिए वहां से बहाँ जाने लगता है तांकि वो जैवी की डेट बोडी को उसमें डाल कर कहीं पर ले जा सके और अब पाव भी एवान के हाथ पैर बानने लगता है तब एवान कहती है कि तुम्हें इवान का साथ देने की कोई दुरूरत नहीं है क्योंकि तुम्हारी कोई गलती नहीं है ये सब उसी की गलती है लेकिन पाव उसके मूँ पर टेप लगाकर उसका मूँ बंद कर देता है वो दूसरे कमरे में जाकर वहाँ पर लगे हुए खून साफ करने लगता है तब इस बात का फैदा उठाकर एवान किसी तरह रिंगते हुए वहाँ से बाहर आ जाती है वो दूसरे तरह इवान भी कंटेनर लेकर वापस आ रहा था लेकिन पाव खून साफ करने में बीजी था तब इवान वहाँ आकर पाव को बताता है कि एवान बाग चुकी है तब वो दोनों एवान को इधर उधर ढूनने लगते हैं जो कि किसी तरह रिंगते हुए लिफ्ट तक पहुँच गई थी और वो बस यहां से निकल नहीं वाली थी पर तब ही वाँ पर इवान आ जाता है और उसे गिसीटते हुए दुबारा मुर्दा गर में ले जाता है जिसके बार पाव इवान से कहता है कि मैं जानता हूँ तुमने जान मुझकर जावी को मारा है तुमने जान मुझकर जावी को मारा है लेकिन इवान कहता है नहीं मैंने जान मुझकर उसको नहीं मारा वो तो सिर्फ एक हाथसा था और साथ ही वो कहता है कि तुम्हें एना की बातों में नहीं आना चाहिए उसके बाद वो दोनों प्लैन बनाते हैं कि एना को किस तरह मारा जाए जिससे कोई भी सबूत ना रहे तब इवान कहता है कि हमें इसकी सांसे रोक कर उसे मारना चाहिए जिसके लिए पाव इवान को एक कपड़ा लाकर देता है और इवान कहता है कि नहीं मैं नहीं बलकि तुम एना को मारोगे लेकिन पाव एना को माना नहीं चाहता था और वो ऐसा करने से मना करता है इवान जवरदसी पाउं का हाथ पकड़कर एना के मुग पर कपड़ा रखता है एना की सांस बंद होने की वज़ा से उसकी दुबारा मौत हो जाती है उसके बाद वो दोनों एना की बोड़ी को स्ट्रेचर पर रखते हैं वो जावी की बोड़ी को कंटेनर में डाल देते हैं फिर इवान उस कंटेनर को लेकर वहां से बाहर जाता है और बाहर जाकर जावी की बोड़ी को एक जगा पर फेंकर वापस आने लगता है और उदर पाव भी एना की बोड़ी को अची तरह साफ करके वही रख देता है जिसके बार वो बस वहाँ से जाने ही वाला था लेकिन जाने से पहले वो एना के मुँग से कपड़ा हटाता है तब वो देखता है कि एना अभी भी जिंदा है और वो सिर्फ मरने का नाटक कर रही थी तब ही पाव एना से कहता है कि तुम बिल्कुल चोप रहना जिसके बाद इवान भी मुर्दा घर में वापस आ जाता है और वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं तब ही इवान जाने से पहले अपना वालेट चेक करता है लेकिन उसमें उसका अडेंटी कार नहीं था तब इवान अपना आईडी कार लेने के लिए वापस मुर्दा घर में जाने लगता है यहाँ पर पाव उसे रोगने की काफी कोशिश करता है लेकिन वो नहीं रोगता और मुर्दा घर के अंदर जाता है तब ही वो देख लेता है कि एना अभी भी जिन्दा है तब एना को जिन्दा देखकर इवान पाव पर काफी गुसा करता है और वो उसका गला गोटने लगता है लेकिन तब ही पीछे से एना एक कैची इवान के गले में दो बाश टेप करती है जिसे उसका गला कट जाता है और उसकी वहीं पर तड़कते हुए मौत हो जाती है ये देखकर पाउ एना को कहता है कि ये तुमने क्या किया तबी एना पाउ को भी जान से मार देती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खतम हो जाती है